Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग pharmaceutics का चैप्टर नंबर फाइव, जहां पे हम लोग पढ़ रहे थे डोजेस फॉर्म्स, है ना, उसका नेक्स्ट लेक्चर जहां पे हम लोग ने स्टार्ट कर चुके थे liquid oral preparation. इसका इंट्रोडक्शन देख लिया था, सोल्यूशन के बारे में समझ लिया था, और हमको पता है अब कि जितनी भी लिक्विड प्रिपरेशन है वो सब सोल्यूशन ही होती हैं। उसी सोल्यूशन में एक कैटेगरी आने वाली है syrup. तो syrup से बच्चा बहुत ज्यादा कंफ्यूज होता है। उसका एक मैं सिंपल बता दूं, पानी लिया, उसके अंदर आपने चीनी डाली, वो syrup बन गया। बस, syrup मतलब पानी और चीनी, दिमाग में सेट कर लो, ठीक है। अब मेडिकेटेड syrup होगा तो उसमें दवाई भी एक्स्ट्रा पड़ी होगी, ठीक है ना। एरोमेटिक syrup होगा तो उसमें पानी चीनी तो होगा ही होगा, साथ साथ में कोई खुशबू पड़ी होगी, ठीक है। syrup का मतलब पानी और चीनी, क्लियर? दिमाग में सेट कर लो एकदम, बिल्कुल कंफ्यूज मत करना, syrup से बच्चा कंफ्यूज होता है। उसी को हम लोग सिंपल syrup भी बोल देते हैं। आओ अब पढ़ेंगे तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा, फटाफट पढ़ेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा चीजें सिंपल है, syrup सब पीते हैं, सब जानते हैं। तो डेफिनेशन में क्या लिखना है, syrups are concentrated aqueous. अब बेटा एक्वस का मतलब पहले बता चुका हूं मैं, एक्वस मतलब जिसके अंदर जो पानी वाला, जिसके अंदर पानी का इस्तेमाल होता है। कंसंट्रेटेड जिसके अंदर बहुत ज्यादा मात्रा में सॉल्यूट का इस्तेमाल होता है। कंसंट्रेटेड एक्वस प्रिपरेशन, ये सारी बातें। अब कंसंट्रेटेड एक्वस प्रिपरेशन ये टर्म हम लोग पहले, इससे जो पहला लेक्चर था मतलब इसके रिगार्डिंग में, उसमें हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। ऑफ शुगर और शुगर सब्स्टिट्यूट, या शुगर का कोई सब्स्टिट्यूट होगा, सक्रोज वगैरह होगा, विद और without flavouring agent and medicinal substance, या उसके अंदर फ्लेवरिंग एजेंट हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं, मेडिसिनल सब्सटेंस हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। Clear? Sugar typically used is sucrose, जो सबसे ज्यादा शुगर इस्तेमाल होती है syrup प्रिपरेशन में वो सक्रोज होती है। तो syrup का मतलब चीनी पानी, चीनी पानी, चीनी पानी, ठीक है। syrup का मतलब पानी में चीनी मिला दे, syrup बन गया। अब वो syrup कहलाता है, ठीक है ना। अब उसके अंदर हम क्या क्या एक्स्ट्रा डालेंगे वो बात की बात है। एडवांटेज क्या है इसका? एडवांटेज, सबसे बड़ा एडवांटेज यही है, appropriate for any age group patient. बच्चा है, बूढ़ा है, सब आराम से इसको पी सकते हैं, निगलना आसान होता है। ईजिएस्ट रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, सबसे आसान है पीना, ठीक है। इंजेक्शन वगैरह लगाना या कोई और तरीके से नाक से कान से, उससे सबसे अच्छा तरीका है ये पीने वाला। Economical and safe to patient, patient के लिए सस्ता भी होता है और सुरक्षित भी होता है। नो नर्सिंग रिक्वायर्ड, किसी नर्स की जरूरत नहीं, खुद से ले सकता है। Expected for certain type of products like cough medicine, और कुछ प्रोडक्ट्स है कफ मेडिसिन, हम उसके लिए एक्सपेक्टेड, एक्सपेक्टेड भी है, मतलब होना भी चाहिए। गले में जब ठंडक लगती है जाकर के या दवा लगती है जाकर के तो थोड़ी राहत भी मिलती है, ठीक है ना। डिसएडवांटेज क्या है? Delayed onset of action, syrup P लेते हैं तुरंत असर नहीं करता, थोड़ी देर में असर करेगा। No suitable in, not suitable in emergency, अगर इमरजेंसी है तो syrup पिलाओगे कोई फायदा नहीं होगा।
Not suitable for unconscious patient, patient अगर बेहोश है तो कोई फायदा नहीं होने वाला, मतलब उसको हम यूज नहीं कर सकते हैं। Not convenient for patient having gastrointestinal disorder, अगर पेट में कुछ प्रॉब्लम्स हैं, बीमारियाँ हैं, तो उस केस में हम लोग इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। Constipation, ulceration and hyper acidity in stomach, कई बार एक कॉन्स्टिपेशन क्रिएट कर देते हैं, अल्सर बना सकते हैं, हाइपर एसिडिटी क्रिएट कर सकते हैं स्टमक के अंदर जाकर के। Can't avoid first pass metabolism, अब फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म जो होता है एक्चुअली, जब आप लोग सेकेंड ईयर में आएँगे तो पढ़ेंगे जो जितनी दवाइयां हम खाते हैं वो खाने के साथ ही जब हमारे ब्लड में जाने से पहले कुछ परसेंट हमारे लीवर के द्वारा बर्बाद कर दी जाती हैं, डिस्ट्रॉय कर दी जाती है कुछ परसेंट, ठीक है ना, उसको पढ़ोगे, that is called first pass metabolism. अभी यहाँ डिटेल में जाने की जरूरत हमको नहीं है, ठीक है। तो सिंपल सिंपल है भाई, हमने एडवांटेज देख लिए, डिसएडवांटेज देख लिए, ठीक है। क्लासिफिकेशन करें तो देखो सिंपल syrup, ये जो सिंपल syrup है बेटा यही है क्या, चीनी पानी, चीनी पानी, चीनी पानी, ठीक है ना, क्लियर है, चीनी पानी भी मिला दिया, syrup बन गया, that is इसको हम लोग सिंपल syrup भी बोल देते हैं। डेफिनेशन, व्हेन प्यूरिफाइड वाटर, जब प्योर पानी अलोन अकेला use in making the solution, solution पता ही अब क्या होता है सर, सोल्यूशन बनाने के लिए हम प्यूरिफाइड वाटर को अकेले इस्तेमाल करते हैं और उसमें क्या होगा, सक्रोज होगा, ठीक है ना। The preparation is known as syrup और सिंपल syrup, इसको हम सिंपली syrup बोल देते हैं या सिंपल syrup बोल देते हैं। या क्या है, simple syrup contain only sucrose and purified water. Low one marks question भी बन जाएगा तुम्हारा यहां से। सिंपल syrup के अंदर क्या क्या होता है, आ, शुगर प्लस प्यूरिफाइड वाटर, खत्म, चीनी पानी, चीनी पानी, ठीक है ना। कंफ्यूजन नहीं रखना दिमाग में syrup क्या होते हैं। क्या स-, अब देखो, क्या syrup सोल्यूशन है, फटाफट आंसर करो, यस और नो। क्या सोल्यूशन syrup है? <laughs> All solutions are syrup, all syrups are solution. क्या चीज सही है बताओ। चलो इसको कमेंट करेंगे, ये हमारा ए और बी, बताना क्या चीज सही है, फटाफट बताओ क्या चीज सही है, ठीक है ना। क्या चीज सही है, ऑल सॉल्यूशंस आर syrup या ऑल syrups आर सॉल्यूशन? तो बेटा ये गलत है और ये सही है, ठीक है। सोचना जरा, आप दिमाग लगाना, ऑल syrups आर सॉल्यूशन, ठीक है। आगे आते हैं। अब थोड़ा सा हमें ना syrup के बारे में आईपी और यूएसपी के बारे में डिफरेंस कई बार आता है, और थोड़ा सा आईपी और बीपी, आईपी, यूएसपी के जो syrup होता है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है जो हमको पता होने चाहिए। जैसे कि USP simple syrup contain 85% weight by volume या 65% weight by weight. Weight by volume का मतलब क्या हो गया, यहां सिंपल सा मतलब समझो, 85 ग्राम सक्रोज या शुगर और 100 एम एल वाटर। ध्यान रखना 65% वेट बाय वेट का क्या मतलब हो गया, 65 ग्राम sugar and 65 gram water. अब कुछ बच्चे कहेंगे सर ये पानी कैसे 65 ग्राम हो गया, वेट बाय वेट, ठीक है ना, सॉरी, हम्म, ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, इसको मैं सही करता हूं। एंड 35 ग्राम वाटर, ठीक है ना, 65% वेट बाय वेट, यानी कि टोटल 100 ग्राम में 35 ग्राम पानी होगा, 65 ग्राम शुगर होगी। क्लियर है बातें। अब ये बेटा weight by volume, weight by weight, इसका केमिस्ट्री के टर्म्स है, वो हम यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे, बस याद रख लो कि इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है, ठीक है ना। 35 ग्राम, ओके। स्पेसिफिक ग्रेविटी 1.313, ये इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है यूएसपी के केस में। आईपी और बीपी की बात करें तो ये 66.7% weight by weight sugar solution होता है, वेट बाय वेट, यानी कि 66 पॉइंट, ठीक है ना। तो बेटा यहाँ पे सिंपल सा मतलब क्या होता है, वेट बाय वेट का एक मतलब बता दूं मैं। जैसे मान लो यहां बोल रहा है कोई 10% शुगर डब्ल्यू बाय डब्ल्यू, इसका मतलब सिंपल सी बात क्या होगी, 10 gram sugar in and 90 gram water, ये मिलकर के टोटल कितना बन जाएगा, 100 बन जाता है, ठीक है। इसका सिंपल सा मीनिंग ये होता है। परसेंटेज की बात करेंगे तो उतना शुगर हो जाता है, बाद बाकी पानी, पानी क्या हो जाएगा, ग्राम में हो जाएगा। क्लियर है, आगे आते हैं। अब सिंपल syrup और सिंपल syrup यूएसपी का डिफरेंस काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर आता है, समझते हैं। इसका अब ये पहला डिफरेंस तो क्रिएट हो गया, ये 66.7 W by W percent solution of sugar या सक्रोज होता है इन प्यूरिफाइड वाटर, ये 85% होता है। Prepared by hot process, prepared by cold process, ठीक है ना। अब कोल्ड प्रोसेस हॉट प्रोसेस क्या होता है, इसे गर्म करके ठंडा, दोनों अलग तरीके हैं, यहाँ डिस्कस नहीं कर रहे अभी। It can be checked during the process by using saccharometer. जब ये प्रोसेस में चल रहा होता है तो सैक्रोमीटर की हेल्प से हम इसे चेक करते हैं। It can not be check during the process, इसको चेक नहीं किया जा सकता है। Invert sugar, sucrose is heated during preparing invert sugar. होता क्या है, अभी हम पढ़ेंगे इसको डिटेल में इन्वर्जन ऑफ शुगर के बारे में। सुक्रोज को जब हम हीट करते हैं तो ये बदल जाती है। कैसे बदल जाती है देखेंगे अभी थोड़ा सा, ये भी केमिस्ट्री का टर्म है, वो बदल जाती है, इसलिए हम इसको इन्वर्ट शुगर बोलते हैं। यहां पर क्या है, इन्वर्जन नहीं होगा क्योंकि कोल्ड है, यहां पे हीटिंग नहीं है। जब हीट होता है तब शुगर का इन्वर्जन होता है, शुगर पलट जाती है या फिर यूं कह लो टूट जाती है। और हीटिंग है ही नहीं यहां पर, तो यहां पे इन्वर्जन नहीं होगा, या फिर हम ये यूं कह सकते हैं नो इन्वर्जन।
अभी इन्वर्जन क्या है बेटा, थोड़ा सा अभी पढ़ेंगे अभी डिटेल में, ठीक है ना, थोड़ा सा अभी आगे आने वाला है, थोड़ा सा सब्र बनाए रखें। ये ज्यादा स्टेबल है, ये लेस स्टेबल है, ठीक है। अब देखो ये तो होगी सिंपल syrup की बात अपनी। अब बात करें मेडिकेटेड syrup की, यानी सिंपली क्या कर रहा है, when syrup. अब syrup बोलने का मतलब, syrup बोलने का मतलब ये वाला syrup जो हमारा सिंपल syrup हम लोगों ने ऊपर पढ़ लिया, तो syrup बोलने का मतलब ये वाले syrup, सिंपल syrup. यानी कि जब हम सिंपल syrup या सिंपल syrup के अंदर मेडिसिनल सब्सटेंस को ऐड कर देते हैं तो उसे हम मेडिसिनल syrup कहते हैं, जैसे कि कफ syrup है, जिंजर syrup है। फ्लेवर्ड syrup, जब हम syrup के अंदर फ्लेवरिंग एजेंट मिला देते हैं बट मेडिसिनल सब्सटेंस नहीं मिला रहे हैं, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, फ्लेवर्ड syrup कहते हैं। जैसे चेरी syrup हो गया, ऑरेंज syrup हो गया, रसबेरी syrup हो गया, ये तमाम एग्जाम्पल हैं इसके। तो तीन कैटेगरी आगे syrup की, सिंपल syrup, मेडिकेटेड syrup जिसके अंदर दवाइयां आ चुकी हैं, और फ्लेवर्ड syrup, ठीक है ना। अब फ्लेवर्ड और मेडिकेटेड दोनों होगा तो हम उसको तभी मेडिकेटेड syrup ही कहेंगे, क्योंकि वो मेडिसिन के लिए, मतलब उसके अंदर मेडिसिन डाली जा चुकी है। अब एक सिंपल सा सवाल आता है कि क्या क्या कंपोजिशन होता है syrup के अंदर, तो हमें कुछ चीजें दिख गई हैं, फ्लेवरिंग एजेंट दिख गया, मेडिसिन दिख गई है और syrup दिख गया है। तो एक स्वीटनिंग एजेंट हो सकता है सक्रोज या शुगर, एंटी माइक्रोबियल प्रिजर्वेटिव हो सकते हैं, कौन कौन होते हैं, benzoic acid, sodium benzoate, methyl propyl and butyl parabens हो सकते हैं जो प्रिजर्वेटिव की तरह काम करेंगे। फ्लेवरिंग एजेंट्स हो सकते हैं, ऑरेंज ऑयल, वेनिलिन या कुछ और हो सकते हैं। कलरेंट हो सकते हैं, करन, green with mint, chocolate with brown, ठीक है ना। अल्कोहल हो सकता है 15 से 20% if alcohol soluble component are present in syrup. अगर कुछ ऐसे कंपोनेंट मौजूद हैं जो अल्कोहल में ही डिसॉल्व होंगे तो अल्कोहल हो सकता है उसके अंदर, साथ साथ में क्या होता है, प्यूरिफाइड वाटर होता है। तो ये कंपोजिशन ऑफ syrup, क्वेश्चन आएगा तो लिख देंगे यहां पर कंपोजिशन ऑफ syrup. नेक्स्ट आता है मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन। चार तरीके से हम लोग इसको बनाते हैं। पहला तरीका है सॉल्यूशन विद हीट, हम उसको हीट करके बनाएंगे। दूसरा है हिला करके, मतलब हीट नहीं करेंगे, बहुत तेज तेज घुमाएंगे syrup को, हिलाएंगे, दैट इज कॉल्ड एजिटेशन, बहुत तेजी से हिलाना, ठीक है ना। फिर addition of sucrose to liquid medicated, और यहाँ पे सिंपल सक्रोज डालेंगे, और ये परकोलेशन मेथड है। बारी बारी से देखते हैं हम लोग, ठीक है। अब पहला वाला थोड़ा सा इंपॉर्टेंट भी है और बड़ा भी है, इसी के अंदर इन्वर्जन वाला कॉन्सेप्ट भी आने वाला है। तो क्या कह रहा है, सोल्यूशन विद हीट या हॉट प्रोसेस, इसी को हम लोग हॉट प्रोसेस कहते हैं, जो हमने ऊपर देखा था, ठीक है ना। क्या देखा था, this is hot process and this is cold process. तो कोल्ड प्रोसेस अपने कोर्स में नहीं है, हम हॉट प्रोसेस कोर्स में है, आईपी का मेथड है, तो इसको हम लोग थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। कह रहा है if the constituent are not volatile, अगर मेरे, मेरे जो कॉन्स्टिट्यूएंट है, मेडिसिन है, वो वॉलेटाइल नहीं है और साथ साथ में not degraded by heat, heat करने पर वो टूटेंगे फूटेंगे नहीं, मतलब टूटने फूटने से मतलब है खराब नहीं होंगे, not degraded by heat, then this method is suitable. तो, तो हम ये हॉट प्रोसेस वाला मेथड को यूज करेंगे। Okay, purified water is heated to 80 से 85 डिग्री सेंटीग्रेड, हम 80 से 85 डिग्री पे जो प्योर पानी होगा उसे खौला देंगे, खौला तो नहीं है, 80 पे गर्म कर लिया, and then remove from its heat source, फिर उसको हम वहां से हटा देंगे। हमने देखा टेम्परेचर 85 डिग्री हो गया, हटा दिया।
Desired amount of sucrose is weighed and added with vigorous agitation. जो सक्रोज का अमाउंट है, क्योंकि सक्रोज को ज़्यादा हीट करने पर ना सक्रोज पढ़ेंगे और टूट जाती है, तो सक्रोज का जो अमाउंट होता है जितना हम मिलाना चाहते हैं उसको लेंगे और उसके अंदर डाल के बहुत तेजी से हिलाएँगे। विग्रस एजिटेशन, बहुत तेजी से, विग्रस मतलब बहुत तेजी से, तीव्रता से, विग्रस मतलब तीव्रता से, एजिटेट मतलब हिला देंगे उसे। Now other heat stable component, जो दूसरे हीट स्टेबल कंपोनेंट है जो हीट में खराब नहीं होंगे, are added to the hot syrup. अब ऊपर syrup बन गया, चीनी पानी चीनी पानी syrup, ठीक है, उसमें मिला देंगे। The mixture is allowed to pool नहीं कूल, ठीक है, and its volume is adjusted to proper level by addition of purified water. फिर हमने क्या किया, उसको ठंडा होने दिया, थोड़ा बहुत पानी उड़ भी जाता है तो प-, हल्का सा वॉल्यूम नीचे आ जाएगा, तो बाद में जो वॉल्यूम को लेवल करने के लिए और एक्स्ट्रा प्यूरिफाइड पानी मिला देंगे। अब if heat labile agents और volatile substance are to be added, अगर यहाँ पे अभी क्या था, हमने हीट स्टेबल कंपोनेंट ऐड किए थे, लेकिन हमारे पास कुछ ऐसे कंपोनेंट है जो अगर गर्म पानी में डाल दिया या गर्म syrup में डाल दिए तो वो अनस्टेबल हो जाएँगे या खराब हो जाएँगे, है ना, उनकी प्रॉपर्टी लॉस हो जाएगी। ऐसी स्थिति में हम लोग क्या करेंगे, syrup को कूल होने देंगे रूम टेम्परेचर तक, 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड आने देंगे, तब उन सब्सटेंस को डालेंगे जिससे कि वो खराब ना हो। तो वही कह रहा है, if heat labile agents और volatile substances are to be added, अगर हमें उनको ऐड करना है, then they are incorporated into the syrup, तो उनको हम syrup में डालेंगे after cooling to room temperature. जब मेरा syrup पच-, 80-85 डिग्री से ठंडा होते होते 25 डिग्री पे आ जाएगा, तब उसके अंदर मैं अपने ये वोलेटाइल सब्सटेंस या हीट लेबल सब्सटेंस ऐड कर दूँगा। एग्जाम्पल क्या है, अकेसिया syrup है, कोका syrup, syrup आईपी है। तो syrup यूएसपी के बारे में हम यहाँ पे एक थोड़ा सा एग्जाम्पल ले लें। क्या है, सक्रोज 85 ग्राम और प्यूरिफाइड वाटर 100 एमएल, ठीक है ना। प्रोसीजर क्या है, हीट करेंगे 60 एमएल डिस्टिल वाटर को उबाल देंगे, add sucrose in small amount to hot water while stirring, sucrose को मिला देंगे, हिला देंगे। Continue adding sucrose in small portion, थोड़ा थोड़ा, मान लो हमें 20 ग्राम चीनी उसमें डालनी है तो एक एक चम्मच कर डालेंगे, हिलाएँगे, चम्मच डालेंगे, हिलाएँगे, तो स्मॉल प्रोपोर्शन में डाल डाल के हिलाते जाएँगे। अलाउइंग ईच बैच, बैच का मतलब जितनी बार लेंगे वो एक बैच बन गया, एक चम्मच एक बैच के बराबर। Dissolve before adding the next, तो जब तक पहले वाली चम्मच पूरी घुल नहीं जाएगी तब तक दूसरी चम्मच उसके अंदर ऐड नहीं करेंगे। Filter syrup into graduate cylinder, उसको फिल्टर करेंगे। Rinse the beaker with hot distil water, जिस बीकर में हम लोग उसे हिला रहे थे उसको हॉट डिस्टिल वाटर से धुलेंगे और pass the solution through filter, और उसको फिर फिल्टर से थ्रू, फिल्टर से होता हुआ उसी अपने syrup में डाल देंगे to obtain a desired volume, जिससे कि उसकी वॉल्यूम वापस मेंटेन हो सके, ठीक है ना। आगे आते हैं, अब इसी में कॉन्सेप्ट है इन्वर्जन। क्या हो जाता है गर्म करने से, क्या हो रहा है, ये जो अपना हॉट प्रोसेस है उसमें क्या हो जा रहा है, इन्वर्जन ऑफ शुगर। तो बेटा इन्वर्जन से मैं तुम लोगों को बता दूं, इन्वर्जन से सिंपल मतलब थोड़ा सा मैं तुम लोगों को याद दिला दूं, अगर तुम लोगों को याद हो लीवो रोटेटरी और डेक्स्ट्रो रोटेटरी जो हमने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ा था, लीवो रोटेटरी सब्सटेंस, डेक्स्ट्रो रोटेटरी सब्सटेंस, जो प्लेन पोलराइज लाइट को लेफ्ट लेफ्ट में रोटेट कराएंगे वो लीवो रोटेटरी, टू राइट में रोटेट करा देंगे डेक्स्ट्रो रोटेटरी। कॉन्सेप्ट पता है ना, याद है, मैं समझा चुका हूं इसको, लीवो रोटेटरी और डेक्स्ट्रो रोटेटरी को, ठीक है ना। तो क्या कह रहा है, when the heat is used in the preparation of syrups, syrup को प्रिपेयर करने के लिए जब हीट का इस्तेमाल होता है, inversion of slight portion of the sucrose, जो सक्रोज होती है, कुछ सक्रोज जो होती है वो एक्चुअली होती क्या है, वो ब्रेक कर जाती है हीट करने की वजह से। सक्रोज एक डाइसैकेराइड है, वो मोनोसैकेराइड में टूट जाएगी डेक्सट्रोज यानी कि ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज, जिसको हम लेवुलोज भी कहते हैं, बाय हाइड्रोलाइजेशन प्रोसेस, ठीक है ना। बाय हाइड्रोलाइजेशन मतलब हाइड्रोलाइज हो गया, वो टूट गया। This hydrolytic reaction is called inversion. अब इसको हमने क्या बोला, इन्वर्जन। क्यों? And the combination of the two monosaccharide products is called invert sugar. और जो ये जो डेक्सट्रोज और फ्रक्टोज मिलके आए उसको हमने क्या कहा, इन्वर्ट शुगर कहा। ऐसा क्यों कहा, समझने की कोशिश करते हैं इसको। देखो यहां पर दे रखा होगा शायद इसका, ओके, इन्वर्ट क्यों कहा है बात समझते हैं अभी। सक्रोज सॉल्यूशन आर डेक्स्ट्रोरोटेटरी। अब बात को समझते हैं, देखो सक्रोज सॉल्यूशन आर डेक्स्ट्रोरोटेटरी यानी कि मेरे पास बीकर में क्या था, सक्रोज। अब बेटा प्लेन पोलराइज लाइट का कॉन्सेप्ट जिनको नहीं पता फिर थोड़ी सी दिक्कत आने वाली है। देखो मैं अब उसको प्लेन पोलराइज लाइट क्या होती है फिर फिजिक्स में जाना पड़ेगा। सिंपल एक तरह की लाइट होती है जो कि प्लेन पोलराइज लाइट होती है। क्या होती है, प्लेन प्लेन पोलराइज लाइट। यही अपनी साधारण लाइट होती है लेकिन इसे पोलराइज कर दिया जाता है। अब इसका क्या मीनिंग है, जो बच्चे समझ रहे हैं गुड, जो बच्चे नहीं समझ रहे हैं बेटा थोड़ा सा समझो कि यहाँ वरना बहुत डिटेल हो जाएगी। जब एक प्लेन पोलराइज लाइट इससे होती हुई गुजरती है तो सक्रोज सॉल्यूशन उसको क्या करता है, डेक्स्ट्रोरोटेटरी है, राइट की तरफ मूव करवा देगा। किधर घुमा देगा, मतलब बीकर से लाइट जाएगी तो ऐसे बैंड हो जाएगी राइट की साइड में। जब राइट की तरफ मूव कर जाता है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डेक्स्ट्रोरोटेटरी, डेक्स्ट्रोरोटेटरी। बट हुआ क्या, हीट होने की वजह से ये सक्रोज किसमें किसमें टूट गया, डेक्सट्रोज और ग्लूकोज में। अब ये दोनों क्या हुआ, इसमें जो अपना ये होता है डेक्सट्रोज, ग्लूकोज और फ्रक्टोज, ठीक है, इनमें से कौन सा वाला होता है, कौन सा वाला है, ठीक है, ओके, तो इसमें से होता क्या है, इसमें से एक होता है डेक्स्ट्रोरोटेटरी और एक होता है लीवोरोटेटरी। बट जो लीवोरोटेटरी वाला पार्ट होता है वो ज्यादा मात्रा में होता है। तो अल्टीमेट होता क्या है, जो मेरी सक्रोज की लाइट राइट में थी, अल्टीमेटली जब ये सोल्यूशन हीट कर दिया मैंने, उसके बाद जब प्लेन पोलराइज लाइट को गुजारता हूं तो यही लाइट मेरी लेफ्ट में बेंड हो जाती है, यानी कि क्या हो गया, लीवो रोटेटरी हो जाता है ये। तो मैंने कहा मेरा जो है सॉल्यूशन इन्वर्ट हो गया, पलट गया, पहले डेक्स्ट्रो था, अब ये क्या हो गया, लीवो रोटेटरी हो गया। प्लेन पोलराइज के कॉन्सेप्ट में थोड़ी सी केमिस्ट्री का ऑर्गेनिक का फंडा लगा है यहाँ पर, जो हम लोगों ने पढ़ा हुआ है पहले क्लास ट्वेल्थ में ही पढ़ा हुआ है, ठीक है। अब डेक्स्ट्रो लीवो को थोड़ा समझाने की कोशिश की मैंने। तो सक्रोज सॉल्यूशन डेक्स्ट्रोरोटेटरी होता है, बट एज हाइड्रोलिसिस प्रोसीड, जैसी हाइड्रोलिसिस हो जाती है तो optical rotation decrease, optical rotation decrease होता है एंड बिकम्स लीवोरोटेटरी। डिक्रीज का मतलब होता है ये यहां से ये क्या है, जीरो वाला पॉइंट है, यहां यहां जीरो, फिर कैसा हो गया, लीवोरोटेटरी हो गया ये, ठीक है ना। तो become levorotatory when the reaction is complete, जब रिएक्शन पूरा खत्म हो जाता है, मतलब पूरा हमने तैयार कर दिया, हीट वीट कर दिया, उसके बाद ये क्या हो गया, डेक्स्ट्रो से लीवो में बदल गया। The rate of inversion is increased greatly by the presence of acid, the hydrogen ion. ये वन मार्क्स क्वेश्चन बेटा आ सकता है कि जो इन्वर्जन प्रोसेस को कौन कैटलिस्ट की तरह एक्ट करता है, अगर वहां पे कुछ H plus ion मौजूद हैं तो एक्ट करते हैं as a catalyst in this hydrolytic reaction, यानी कि इन्वर्जन में हेल्प करेंगे। Okay, fructose is responsible for darkening of the syrup. अब syrup क्या होता है, हल्का सा काला काला सा दिखाई देने पड़ता पड़ने लगता है, उसके पीछे रीजन कौन है, फ्रक्टोज है। Invert sugar is more readily fermented than sucrose, ये बहुत इजीली फर्मेंट हो सकती है, खराब हो सकती है और सक्रोज के कंपैरिजन में, and tend to be darker in colour, और काले कलर की होती है, but it's two reducing sugar, but जो इसकी दो रिड्यूसिंग शुगर निकल के आती है सक्रोज की, ठीक है ना, कौन कौन सी है, आ, अपनी दिस फ्रक्टोज एंड डेक्सट्रोज, ये जो दो निकल के आई हैं रिड्यूसिंग शुगर होती है, prevent the oxidation of other, बाकियों को क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन होने से रोकती हैं ये अदर सब्सटेंस, जो दूसरे सब्सटेंसेस हैं उनको ऑक्सीडाइज होने नहीं देते, ये इसका बेनिफिट मिल जाता है हमें। ये खुद तो फर्मेंट हो सकती है लेकिन दूसरों को ऑक्सीडाइज नहीं होने देंगी, ठीक है। अब इन्वर्ट शुगर की कुछ प्रॉपर्टी समझ लें हम लोग। More susceptible for fermentation and microbial growth, जो इन्वर्ट शुगर हो गई है, बन गई है, इसके अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म जल्दी ग्रो कर सकता है और फर्मेंट हो सकता है, ठीक है। Tend to be darken in colour, काला हो जाता है कलर में, but decrease oxidation of other drug, ठीक है। Levulose formed is reducing sugar, जो दूसरे ड्रग्स हैं उनका ऑक्सीडेशन को ये रोकते हैं। Levulose formed is sweeter than sucrose, जो लेवुलोज बना है वो सक्रोज से ज्यादा मीठा भी होता है। The rate of inversion process is enhanced by medium acidity, यानी कि मैंने बताया अभी H प्लस आयन की मौजूदगी होने से ये रिएक्शन थोड़ा कैटलाइज हो जाती है, यानी कि इन्वर्जन जल्दी जल्दी हो जाएगा। Over heating causes caramelization of sucrose, amber colour.
कैरामेलाइजेशन एक टर्म कई बार आता है, अगर ज्यादा देर हीट कर देंगे तो सक्रोज जल जाता है एक तरह से, तो वो एम्बर कलर का हो जाएगा, ठीक है। कैरामलाइजेशन क्या है? Evidence by yellow to brown colouring of syrup due to burning of sucrose. Sucrose जब जल जाता है तो येलो टू ब्राउन कलर का हो जाता है, जिसको हम लोग कैरामलाइजेशन कहते हैं। अगेन वन मार्क्स क्वेश्चन तुम्हारा इंपॉर्टेंट है ये। Syrups can not be sterilised by autoclaving without caramelisation. Syrup को जब तक हम लोग कैरामलाइज नहीं करेंगे तब तक हम उसको ऑटोक्लेव नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। ओके, तो कैरामलाइजेशन का कलर क्या है? एम्बर कलर है ना, वो डार्किश ब्राउन जैसा, ब्लैक ब्राउनिश ब्लैक जैसा कलर रहता है, और that is called amber colour. Clear है? तो इन्वर्ट शुगर का प्रॉपर्टी को यहाँ थोड़ा सा पढ़ना हमारे लिए जरूरी था क्योंकि वो यहाँ से जुड़ा हुआ है। अब पहला मेथड पूरा हो गया हॉट प्रोसेस वाला, क्लियर हो गया। अब सिंपल क्या है, सोल्यूशन बाय एजिटेशन। यहाँ पे हम हीट नहीं करेंगे, सीधा पानी लेंगे और हिला हिला के हिला हिला कर उसे <laughs> क्या करेंगे, मिला देंगे, मतलब चीनी को घोल देंगे। This method is used for heat labile. अब है क्या, जो सब्सटेंस हम उसके अंदर ऐड करेंगे syrup के अंदर, वो कैसे हीट लेवल, गर्मी से खराब हो सकते हैं, तो अब syrup को हीट नहीं कर सकते हैं, या वोलेटाइल कॉन्स्टिट्यूएंट है जो गर्मी से उड़ जाएँगे। Sucrose and other ingredients are dissolve in purified water. Sucrose और बाकी चीजों को प्यूरिफाइड वाटर में डिसॉल्व करेंगे थ्रू एजिटेशन विदाउट हीट। इस अच्छा, हिलाना भी इस तरीके से है कि उसके तो कई बार हिलाने से भी हीट पैदा होती है, तो वो भी नहीं होना चाहिए, तो इसलिए विदाउट हीट लिखा हुआ है। It is better to dissolve solid ingredient. ये क्वेश्चन तुम्हारा देखो समझने की कोशिश करना, क्वेश्चन आ सकता है, वाइवा में पूछा सकता है कि सॉलिड इंग्रेडिएंट्स को हम लोग पहले मिलाते हैं and then, uh, then to add them to syrup, ठीक है ना। It is better to dissolve solid ingredients in the water first. हमारा syrup तैयार है तो हम थोड़ा सा पानी लेके ना पहले सॉलिड इंग्रेडिएंट्स है उनको पहले आपस में मिला लेंगे, क्योंकि syrup के अंदर ऑलरेडी क्या है, सुक्रोज है, शुगर है। वो शुगर जो होती है वो इंग्रेडिएंट्स को घुलने में दिक्कत देती है, जल्दी से अच्छे से घुलने नहीं देगी, ठीक है। तो this result in easy mixing as sugar solution generally retard mixing. जब हम थोड़ा सा अलग पानी लेकर के उसके अंदर जो मेडिसिन वगैरह है या दूसरे इंग्रेडिएंट्स हैं उनको घोल लेते हैं और फिर syrup में मिलाते हैं तो घुलना आसान हो जाता है, क्योंकि इससे क्या है, मिक्सिंग आसान हो जाती है। साफ-साफ कह रहा है as sugar solution generally retard mixing, जो शुगर सोल्यूशन होता है वो मिक्सिंग को रोकता है, ठीक है ना। तो इसलिए बेटर ये है कि हम थोड़ा सा अलग घोल करके फिर इसे मिला लें, यानी कि syrup को अलग रखें और एक बीकर में पानी लेकर के इंग्रेडिएंट्स को अलग घोलें और फिर दोनों को मिला दें, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है, सल्फेट syrup है, गुआइफेनेसिन syrup, यूएसपी, कोडिन लिंक्टस है। तो यहाँ पर एक थोड़ा सा देख लें जरा क्या क्या है हमारे पास। देखो syrup क्यूएस, क्यूएस का मतलब है क्वांटिटी सफिशिएंट, हमें हजार एम एल चाहिए तो हम उतनी क्वांटिटी मिलाएँगे कि फाइनल सोल्यूशन हमारा हजार एम एल हो जाए, ठीक है। तो कोडिन सल्फेट तीन ग्राम लिया, कंपाउंड टार्टारिन सोल्यूशन दस M L, benzoic acid solution twenty M L, chloroform spirit twenty M L, purified water twenty M L, lemon syrup twenty M L. अब सबको मिला लेंगे हम लोग, ठीक है ना। उसके बाद जैसे मान लो दस बीस तीस हो गया और ये तीस तीस साठ, सत्तर, दो सौ, दो सौ सत्तर एम एल हो गया। फिर हम उसके अंदर उतना ही पानी डालेंगे कि 270 प्लस एक्स्ट्रा पानी की मिलकर कितना हो जाए, हजार एम एल हो जाए। तो क्वांटिटी सफिशिएंट, क्यूएस मतलब क्वांटिटी सफिशिएंट, सिर्फ हजार एम एल तक ही करना है हमको। क्लियर है? प्रोसीजर क्या है? Simple, dissolve the codeine phosphate in the purified water. पहले हम कोडीन फॉस्फेट को प्यूरिफाइड वाटर में मिलाएंगे। Add 500 M L of the syrup and mix. फिर 500 एम एल syrup मिला करके उसे मिक्स कर देंगे। Add the other ingredients and sufficient syrup to produce hundred, uh, thousand M L. फिर दूसरे इंग्रेडिएंट्स को मिला देंगे और फिर उतना मिला देंगे पानी, आ, syrup को कि हमारा कितना हो जाए, पूरा हजार एम एल हो जाए। क्लियर है? बात समझ में आ रही है? दूसरा प्रोसेस खत्म। तीसरा process, addition of sucrose to liquid medication. हम सिंपली क्या कर रहे हैं, सक्रोज को ऐड कर रहे हैं लिक्विड मेडिकेशन में या फ्लेवर्ड लिक्विड में। तो यहां पर क्या, ओकेजनली आप मेडिसिन लिक्विड, टिंचर और फ्लूइड एक्सट्रैक्ट, उम्मीद कर रहा हूं टिंचर और एक्सट्रैक्ट चीजें समझ में आने लगी होंगी। हम लोगों ने कॉग्नोसी में पढ़ा हुआ है, अल्कोहल की हेल्प से हम लोग क्या है, केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट को निचोड़ लेते हैं, बाहर निकाल लेते हैं, टिंचर बन जाता है। याद है नहीं याद है तो फटाफट देख लो, ठीक है। तो जो फ्लूइड का एक्सट्रैक्ट है, मतलब हमने जो एक्सट्रैक्ट निकाल लिया है, जो टिंचर है, ठीक है, वो हम लोग कर क्या रहे हैं, तो साफ साफ कह रहा है ओकेजनली, कभी कभार आप मेडिकेटेड लिक्विड यानी कि टिंचर वगैरह जैसा होता है, जैसे टिंचर है, is the source of medication. तो जो मेडिकेटेड लिक्विड टिंचर है, मतलब उसके अंदर अल्कोहल वगैरह रहता है, उसके अंदर हमारे केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट डिजॉल्व हो रखे हैं और उसको, उसको लेकर के हमें क्या बनाना है, syrup बनाना है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? हमारे पास ऑलरेडी क्या है, अल्कोहल वगैरह है और इसके अंदर हमारे केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट डिजॉल्व है। ये हमारा क्या हो गया, टिंचर हो गया। अब इसको लेकर के हमें क्या बनाना है, syrup तैयार करना है, ठीक है। यही सोर्स है मेडिकेशन का in the preparation of the syrup. तब क्या करेंगे, tincture and fluid extract contain alcohol soluble ingredients. तो टिंचर या फ्लूइड एक्सट्रैक्ट के अंदर अल्कोहल सॉल्युबल इंग्रेडिएंट्स होते हैं, क्योंकि हमने अल्कोहल की मौजूदगी में क्या निकाला है, इंग्रेडिएंट्स को निचोड़ा है। बेटा टिंचर बात समझ में आ रही है ना, एक्सट्रैक्ट कैसे करते हैं? मान लो कोई पत्ता है, उस पत्ते से हमें कुछ केमिकल निकालना है, तो उस पत्ते को हम लोग अल्कोहल में डाल देंगे तो सारा जो उसका केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है वो निचोड़ करके अल्कोहल में आ जाता है। तो सारी मेडिसिन कहाँ पहुंच गई, अल्कोहल में। लेकिन हमें बनाना अब क्या है, syrup. तो हमारी मेडिसिन कहाँ मौजूद है, अल्कोहल में मौजूद है। अब उस अल्कोहल वाले पार्ट को लेकर के जिसके अंदर मेडिसिन मौजूद है, हमें syrup तैयार करना है। तो वही वाली बात आ गई यहाँ पर कि tinctures and fluid extract contain alcohol soluble ingredients, उनके अंदर अल्कोहल सॉल्युबल इंग्रेडिएंट्स मौजूद हैं। एडिशन ऑफ टिंचर और extract to syrup may cause precipitation of alcohol soluble component. जब हम इस को क्या करते हैं, अल्कोहल को और syrup को मिलाते हैं, ये अल्कोहल जिसके अंदर इंग्रेडिएंट्स मौजूद हैं और syrup को मिक्स करते हैं, तो कई बार क्या है, प्रेसिपिटेशन हो सकता है। प्रेसिपिटेशन का मतलब क्या है कि जो मेरे सॉल्युबल डिजॉल्व हो रखे हैं वो आपस में जुड़ करके सॉलिड पार्टिकल बन जाएंगे और बाहर निकल आते हैं, है ना। जैसे कि अपना जब हम मठा फेरते हैं तो उसके अंदर मक्खन बाहर निकल आता है। अब जो चीज बाहर निकल आई, जैसे मक्खन बाहर निकल आता है, ऐसी दवाई केमिकल कॉन्स्टेंट बाहर निकल आएंगे, डिजॉल्व नहीं रहेंगे, तो हमारे लिए तो बेकार हो जाएगा वो, ठीक है, तो प्रेसिपिटेट हो जाते हैं कई बार। If the alcoholic component are not desired, अगर जो अल्कोहल के अंदर जो कंपोनेंट है वो डिजायर्ड, मतलब जो प्रेसिपिटेट होके आया है वो डिजायरेबल नहीं है कि हाँ ठीक है जो चीज प्रेसिपिटेट हो रही है वो हमारे मतलब की नहीं है और अननेसेसरी है फॉर द करस्पॉन्डिंग syrup, उस syrup के लिए they are generally removed by mixing the tincture और extract with water, allowing the mixture to stand until. तो हम लोग सिंपली क्या करेंगे, उसको मिक्स कर दिया, प्रेसिपिटेशन हो जाएगा, जब तक पूरा हो जाता है छोड़ देते हैं, धीरे धीरे पूरा प्रेसिपिटेट हो जाता है, फिर छान देंगे, प्रेसिपिटेट हट जाएगा, हमारा बाकी syrup बन के तैयार हो जाता है। बात समझ में आई? तो वही कह रहा है, तो अगर वो अननेसेसरी है, जो प्रेसिपिटेट बन के आया है वो अननेसेसरी है, बेकार का, हमारे किसी मतलब का नहीं है उस syrup में, तो दे आर जनरली रिमूव्ड, उनको हम रिमूव कर देते हैं बाय मिक्सिंग। कैसे रिमूव करेंगे? पहले मिक्स करेंगे टिंचर को और एक्सट्रैक्ट को पानी के साथ, allowing the mixture to stand still, mixture को हम थोड़ी देर छोड़ देंगे। Separation of the water insoluble agent is completed. अब क्या होगा, जितना भी वाटर इंसॉल्युबल पार्ट है वो सारा बाहर निकल आएगा, फिर फिल्टर कर देंगे उसको हम लोग मिक्सचर को, ठीक है, तो सारा एजेंट जो, अ, बाहर निकल के आ गए थे कंपोनेंट वो सारे फिल्टर होके अलग हो जाएँगे। द फिल्ट्रेट, जो फिल्ट्रेट वाला पार्ट है, छना हुआ पार्ट है, then is the medicated liquid, उसके अंदर मेडिसिन वगैरह होगी जो हमारे मतलब की होती है, to which the sucrose is added and preparation of the syrup, added in the preparation of syrup. Finally फिर हम उसको सक्रोज वाले syrup में डाल देते हैं और हमारा प्रिपरेशन बनके तैयार हो जाता है। लेकिन ये तो वाली कहानी होगी कि जो चीज प्रेसिपिटेट हो रही है वो हमारे मतलब की नहीं थी। लेकिन अगर if the alcohol soluble component are required, जो प्रेसिपिटेट हो रहा है वो हमें जरूरत है, हम चाहते हैं कि उसके अंदर सॉल्युबल बना रहे क्योंकि वही मेन मेडिसिन है हमारी, तब क्या करेंगे ऐसी स्थिति में? If the alcohol soluble component are required to be medicinal part, है ना, हमें जरूरत है क्योंकि वो मेडिसिनल पार्ट है उसका, of the syrup, some means of rendering them water soluble, हम सम मींस किसी ना कोई किसी तरीके से कोई तरीका अपनाएँगे जिससे कि वो वाटर सॉल्युबल बना रहे और डिसॉल्व रहे उसके अंदर। क्लियर है? ठीक है। If tinctures और extract is miscible with the aqueous preparation it may be added directly. अगर वो सीधा सीधा जो टिंचर या एक्सट्रैक्ट है सीधा पानी में जाके घुल सकता है तो हम सिंपली syrup को और उस टिंचर को मिला देंगे, हमारा syrup बन के तैयार हो जाएगा। ठीक है ना। तो तीन कंडीशन है कि अगर प्रेसिपिटेशन हो रहा है, एक कंडीशन है प्रेसिपिटेशन हो रहा है, उसमें दो कंडीशन बनती है। पहली कंडीशन कि प्रेसिपिटेशन जो प्रेसिपिटेट होके आ रहा है वो हमारे मतलब का नहीं है। दूसरी कंडीशन प्रेसिपिटेट जो है वो हमारे मतलब का है, तो हम किसी तरीके से उसे डिसॉल्व करवाएँगे। और तीसरी कंडीशन क्या है कि जो, अ, तीसरा क्या हो जाएगा, जो वो ऑलरेडी मिसिबल है, मतलब इजीली वो मिक्स हो जाता है, तो सिंपली मिक्स कर देंगे और syrup को तैयार कर देंगे। बात समझ में आ रही है बेटा? कंफ्यूज मत कर जाना, ठीक है ना। टिंचर वाली बात को, टिंचर को पहले दिमाग में सेट कर लो। अगर ये पार्ट समझ में नहीं आया तो पहले टिंचर को सेट करो दिमाग में कि टिंचर क्या होता है।
परकोलेशन, परकोलेशन प्रोसेस सबको पता है, कॉग्नोसी में पढ़ा है हम लोगों ने, सिंपल सी बात है। नहीं पढ़ा तो बेटा पहले मैं कहूँगा परकोलेशन को समझें तब इस टॉपिक पे आए, अदरवाइज ये समझने में दिक्कत आएगी अगर परकोलेशन को नहीं समझ पा रहे हैं तो। आगे आते हैं। इन दिस प्रोसीजर, इस प्रोसीजर में क्या है, प्यूरिफाइड वाटर और an aqueous solution is permitted to pass slowly through a bed of crystalline sucrose packed. Sucrose जो है वो पैक्ड हो रखा है इन परकोलेटर। देखो परकोलेटर का सिंपल सा फंडा क्या होता है, इस टाइप से रहता है, जिन लोगों को नहीं पता बता दूँ मैं, ठीक है ना। यहाँ पे इस तरह से रहेगा, ये टैप रहता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, कॉटन सा लगा देते हैं, दिस इज कॉटन। और यहाँ पर क्या है, बड़े-बड़े सक्रोज के जो क्रिस्टल्स होते हैं, यानी कि चीनी, चीनी के जो दाने होंगे वो यहाँ पर डाल देते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पे ऊपर से क्या डालेंगे हम लोग, वाटर डालेंगे। तो ये पानी इस सक्रोज से मिलता हुआ कॉटन से होता हुआ नीचे आता रहेगा, हम उसे कलेक्ट करते रहेंगे। तो यही परकोलेटर बन गया हमारा। तो अब इसका इस्तेमाल क्या हो रहा है, किस लिए हो रहा है समझो। In this procedure purified water और एक्वा सॉल्यूशन, या तो प्यूरिफाइड वाटर या aqua solution is permitted to pass slowly through the bed of crystalline, bed of crystalline sucrose. ये जो यहाँ पर डाला है मैंने, this is the bed. Bed मतलब बिछा रखा है, सक्रोज को जो दाने हैं उनको बिछा रखा है, उसके अंदर से धीरे धीरे पानी को पास कराएँगे, ठीक है। और ये पूरा जो सिस्टम है उसको हम लोग क्या कहते हैं, परकोलेटर कहते हैं। Thus dissolving it and forming syrup. और धीरे धीरे क्या हो रहा है, स्लो स्लो पानी उसको डिसॉल्व करता जा रहा है इन क्रिस्टल्स को, और हमारा syrup बन के तैयार होता जा रहा है। फिर जो syrup यहाँ पे हल्का हल्का घुल दिया होगा, फिर उसको वापस डालेंगे, उसको और घोलेगा, फिर डालेंगे, फिर वो उसको और घोलेगा। इस तरीके से लगातार क्या है, हम अपना syrup तैयार करते हैं। अब क्या कह रहा है, a piece of cotton is placed in the neck of the percolator. ठीक है, यहाँ पे हम लोगों ने क्या लगा रखा है, ये कॉटन लगा रखी है उसकी गर्दन पर परकोलेटर की। Place in the neck of percolator to prevent the passage of undissolved sucrose, जिससे कि जो क्रिस्टल्स घुले नहीं है वो यहाँ से बाहर ना जाए। ठीक है, to be successful in this process, इस प्रोसेस में सक्सेसफुल होने के लिए क्या क्या जरूरी है, the percolator should be cylindrical with short conical base. इसको सिलेंड्रिकल होना चाहिए और नीचे का बेस पतला होना चाहिए, तभी हमारी प्रोसेस सक्सेसफुल रहेगी। कोर्स क्रिस्टलाइन सक्रोज, जो खुदड़े क्रिस्टलाइन सक्रोज है, दाने हैं सक्रोज के, ठीक है, must be used to avoid formation of compact mass through which the liquid cannot pass. हमें उसका पाउडर ना ऐसा ना करें कि पाउडर इस्तेमाल कर लें, हम सोचे पाउडर इस्तेमाल कर ले जल्दी खुल जाएगा, अरे पाउडर इस्तेमाल करेंगे तो चोक कर देगा वहाँ पर, तो इसीलिए हमें उसे कोर्स खुदड़े दाने वाले सक्रोज इस्तेमाल करने हैं। ठीक है, the cotton must not be press too tight. Cotton बहुत टाइट नहीं होनी चाहिए, ठूस ठूस के लगा दिए कि बहुत धीमा धीमा पानी निकल रहा है। Not to lose fast flow, बहुत ज्यादा लूज नहीं होना कि एकदम तेजी से पानी निकल जा रहा है, घुलने का मौका ही नहीं मिल रहा है, एक मीडियम मीडियम लगाना है। Syrup USP is an example of syrup prepared by percolation. ठीक है, syrup यूएसपी जहां पे हम बात करें अगर, जैसे कि सक्रोज 85 ग्राम है और प्यूरिफाइड वाटर कितना है, 100 एम एल है ना। कोल्ड प्रोसेस जो हम लोग पढ़ रहे थे, <coughs> इसमें सिंपली क्या करेंगे, place sucrose in suitable percolator the neck of which Is nearly filled with packed glass wool और कॉटन, जिसकी गर्दन पे हम लोग ग्लास वूल या कॉटन लगा देंगे, मॉइस्चर विद डिस्टिल्ड वाटर, और वो रुई थोड़ी थोड़ी पानी से गीला कर देंगे उसे। पोर केयरफुली, पोर मतलब कोरोना, पानी को कुरोएंगे carefully, a portion of distilled water over sucrose, फिर धीरे धीरे उसके ऊपर डिस्टिल्ड वाटर डालेंगे धीरे धीरे, and regulate the outflow to steady drip. और नीचे जो मैंने उसमें वो रहता है ना इस टाइप से, यहाँ पे इस वाले बटन से धीरे से खोल के इसे रेगुलेट करेंगे कि लगातार धीरे धीरे करके एक बूंद बूंद, एक फिक्स बूंद गिरी, यानी कि बहुत ज्यादा बहुत तेज, लगातार एक मात्रा में पानी इसके अंदर से निकलना चाहिए, तो उसे रेगुलेट करेंगे। क्या करेंगे, उसे रेगुलेट कर देंगे उसे, ठीक है ना। Return the flow from the drip, जो यहाँ से आ, ये निकला है उसको रिटर्न करेंगे वापस, इसको रिटर्न यहाँ डालेंगे। Return the flow from the drip back over the sucrose, वापस सक्रोज में डालेंगे until all the sucrose has dissolve, है ना। सौ एम एल पानी ले लिया, डाला, आ गया, फिर डालेंगे, फिर आ जाएगा, फिर आ, तब तक डालते रहेंगे जब तक कि ये पूरा डिसॉल्व नहीं हो जाता। इससे क्या है, डिसोल्यूशन बहुत अच्छे से होता है। Use sufficient amount of distilled water to bring the volume of two hundred M L. अब जब हमारा पूरा बनकर तैयार हो गया है, अब डालने में करने में डालने में करने में थोड़ा बहुत पानी एवोपरेट हो जाएगा, कुछ कम हो जाता है, तो जो थोड़ा बहुत कमी हो जाती है उसको हम लोग प्यूरिफाइड वाटर या डिस्टिल्ड वाटर मिला करके वापस से हंड्रेड एम एल कर लेंगे। सिंपल है, ये इसका एग्जाम्पल आ गया यहाँ पर। तो इस तरह से इसका एग्जाम्पल दे सकते हो। टॉपिक का मेथड बोलेगा तो मेथड लिख दोगे, परकोलेशन मेथड लिख के फिर उसका टॉपिक दे दोगे, मतलब उसका एग्जाम्पल दे दोगे यहाँ पर, ठीक है। अब हमारे पास चारों मेथड हमने पढ़ लिए। अब इसके बाद यहाँ पर हमारे पास है कि syrup can be preserved by, syrup को हम लोग प्रिजर्व कैसे कर से कर सकते हैं, तो storage at low temperature not above 25 degree centigrade, हम लोग को उसे लो टेम्परेचर पर रखना है, हाई टेम्परेचर पर नहीं रखना है। एडिंग अ प्रिजर्वेटिव, साथ साथ में हम उसमें कुछ प्रिजर्वेटिव ऐड कर सकते हैं, जैसे कि glycerin, benzoic acid, sodium benzoate, methyl parabens और अल्कोहल इन द फॉर्मुलेशन। ये प्रिजर्वेटिव का हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। By maintaining of a high concentration of sucrose as a part of the formulation, sucrose का कंसंट्रेशन हाई कर सकते हैं, जिससे कि वो खुद क्या है, फॉर्मुलेशन मतलब कंसंट्रेशन हाई रहेगा तो वो क्या रहेगा हमारा प्रिजर्वेटिव की तरह काम करेगा। यहाँ पर पैकेजिंग की बात करें, syrup require safe, secure and tamper proof. Tamper proof मतलब इजिली सील वील ना टूटे उसकी, ठीक है। Handling while packaging, syrup need to ensure complete protection from contamination and microbial growth. उसको हमें इस तरीके से प्रोटेक्ट करना है कि माइक्रोबियल ग्रोथ ना हो सके और प्रोटेक्शन बनी रहे कि उसके अंदर कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म घुस ना सके। स्टेप्स इन पैकेजिंग की बात करें तो सबसे पहले फिलिंग होगी, सील करेंगे, कैपिंग करेंगे, कोडिंग और लेबलिंग करेंगे, फाइनली रैप कर देंगे, रैप करके सील में पैक कर देंगे, मतलब सील बोल रहा हूँ, डब्बे में पैक कर देंगे। स्टोरेज और लेबलिंग की बात करें, should be store in cool and dry place, should keep away from children, बच्चों से दूर रखना है, प्रोटेक्ट फ्रॉम डायरेक्ट सनलाइट और मॉइस्चर, पानी से और डायरेक्ट सनलाइट से हमें इसे बचा के रखना है, ठीक है।
This is all about the syrup जो हमें जानना था, समझना था, ठीक है ना। ये सारी syrup के बारे में बातें थी। और जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं, इसका जो पीडीएफ का लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये मेरा नंबर है एंड दिस इज अपना एप्लीकेशन, मस्त और प्यारी सी एप्लीकेशन है mind nurture, जिसके अंदर काफी सारी फैसिलिटीज हैं, बहुत सारी प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चंस हैं, ठीक है ना, टेस्ट वगैरह हैं, इसको आप यूज कर सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज, पढ़ना है आपको और रिवाइज करना है, तो पढ़ते रहो और रिवाइज करते रहो। All the best.